हेलो बच्चों, स्वागत है आपके और अपने यूट्यूब चैनल Kanhaiya classes पर। जी हाँ, इस video में हम आपको बताएंगे कि आप nilambit kundli धारामापी किसे कहते हैं और इसके बारे में हम आपको पहले चित्र के माध्यम से बताएंगे, फिर हम आपको लिखना भी बताएंगे कि आप परीक्षा में जाकर कैसे लिखेंगे। अगर आप हमारा पूरा video एक बार देख लेते हैं तो आप बहुत ही आसानी से लिख देंगे। तो इसमें लिखेंगे चल कुंडली गैल्वेनोमीटर, फिर लिखेंगे ये दो प्रकार के होते हैं। अब लिखेंगे नंबर एक nilambit kundli धारामापी। इसमें लिखेंगे यह वैद्युत धारा के संसूचन और मापन के लिए प्रयुक्त किया जाने वाला उपकरण है। अब हेडिंग डालेंगे संरचना। अब हम जो nilambit कुंडली धारामापी की संरचना है पहले हम आपको चित्र के माध्यम से समझाएंगे, फिर हम आपको लिखना बताएंगे कि आप परीक्षा में जाकर कैसे लिखेंगे। तो यहाँ पर हमने nilambit कुंडली धारामापी का चित्र बनाया है। हम इसी चित्र के माध्यम से आपको बताएंगे कि आप nilambit कुंडली धारामापी की संरचना को कैसे लिखेंगे। तो ध्यान से पहले चित्र में देखिए, इसमें एक आयताकार कुंडली होती है जो तांबे के तार की कुंडली को एल्युमिनियम के फ्रेम से लपेटकर बनाया जाता है। इसमें दो ध्रुवखंड एन और एस होते हैं और इसमें एक फास्फर ब्रांज की पत्ती लगी होती है जिसके द्वारा इसको एन एस ध्रुवखंडों के बीच लटकाया जाता है। इसके ऊपर एक मरोड़ टोपी होती है और यहाँ पर क्या होता है, टर्मिनल टी वन, यहाँ से धारा को प्रवाहित किया जाता है। धारा कुंडली से होती हुई स्प्रिंग के माध्यम से होती हुई टर्मिनल टी टू से निर्गत हो जाती है। तो एक बार हम आपको दोबारा चित्र के माध्यम से समझाते हैं, फिर हम आपको लिखना बताएंगे कि आप कैसे लिखेंगे। तो इसमें लिखेंगे, इसमें एक आयताकार कुंडली होती है जो तांबे के तार की कुंडली को एल्युमिनियम का फ्रेम से लपेटकर बनाई जाती है। इसमें फास्फर ब्रांच की पत्ती को एनएस ध्रुवखंडों के बीच में कुंडली को क्या करते हैं, इसको लटकाया जाता है, यानी कि फास्फर ब्रांच की पत्ती की सहायता से कुंडली को एनएस ध्रुवखंडों के बीच में लटकाया जाता है। इसके ऊपर वाले भाग में मरोड़ टोपी से जुड़ा होता है, यानी कि जो इसके ऊपर वाला भाग होता है वो मरोड़ टोपी से जुड़ा होता है।
कुंडली में नर्म लोहे की क्रोड लेते हैं, यानी कि यहाँ पर देखिए जो कुंडली है, यहाँ पर हमने क्या लिया है, नर्म लोहे की क्रोड, यानी कि जो कुंडली है इसमें एक नर्म लोहे की क्रोड लेते हैं। अब यानी कि जिस विभवमापी का मापन करना होता है उसे टर्मिनल टी वन में प्रवेश कराते हैं और वो कुंडली से होते हुए स्प्रिंग के माध्यम से होते हुए उसे हम टर्मिनल टी टू में निर्गत हो जाता है। यानी कि जिस विभवमापी का मापन करना होता है, जिस विभवमापी का मापन करना होता है उसे टर्मिनल टी वन में प्रवेश कराते हैं और वो कुंडली से होते हुए, स्प्रिंग से होते हुए टर्मिनल टी टू में निर्गत हो जाता है। तो हमने आपको दो बार चित्र के माध्यम से समझाया कि आप nilambit kundli धारामापी की संरचना को कैसे लिखेंगे। अब हम आपको लिखकर बताते हैं कि आप परीक्षा में जाकर कैसे लिखेंगे। तो इसमें लिखेंगे, इसमें एक आयताकार कुंडली होती है जो तांबे की तार की कुंडली को एल्यूमीनियम के फ्रेम से लपेटकर बनाई जाती है। इसमें फास्फर ब्रॉन्ज की पत्ती को एनएस ध्रुव खंडों के बीच लटकाया जाता है। इसके ऊपर का भाग मरोड़ टोपी से जुड़ा होता है और निचला सिरा स्प्रिंग से जुड़ा होता है। कुंडली में एक नर्म लोहे की क्रोड लेते हैं। जब इस कुंडली में जिस विभवमापी का मापन करना होता है इसे टर्मिनल टी वन से प्रवेश कराते हैं और कुंडली से होते हुए स्प्रिंग से होते हुए टर्मिनल टी टू से निर्गत हो जाता है। यानी कि जिस विभवमापी का मापन करना होता है उससे हम टर्मिनल टी वन में प्रवेश कराते हैं और कुंडली से होते हुए स्प्रिंग से होते हुए टर्मिनल टी टू से निर्गत हो जाता है। यहाँ पर हमने यहाँ पर देखिए ध्यान से, यहाँ पर एक शब्द छूट गया है स्प्रिंग से होते हुए। तो यहाँ जब आप लिखेंगे nilambit kundli धारामापी की संरचना को तो यहाँ पर लिख देंगे स्प्रिंग से होते हुए। तो हमने आपको लिखकर बताया कि आप nilambit कुंडली धारामापी की संरचना को कैसे लिखेंगे। अब हम आपको बताएंगे कि आप nilambit कुंडली धारामापी का सिद्धांत कैसे लिखेंगे। तो हेडिंग डालेंगे सिद्धांत, इसमें लिखेंगे धारामापी का सिद्धांत चुंबकीय प्रभाव पर आधारित है। धारामापी के आधार पर जब किसी धारावाही कुंडली को एक समान चुंबकीय क्षेत्र में रखते हैं तो उस पर एक बल आघूर्ण कार्य करता है। यानी कि धारामापी का सिद्धांत चुंबकीय प्रभाव पर आधारित है। धारामापी के आधार पर जब किसी धारावाही कुंडली को एक समान चुंबकीय क्षेत्र में रखते हैं तो उस पर एक बल आघूर्ण कार्य करता है। अब इसके आगे लिखेंगे, यदि किसी धारावाही कुंडली में धारा प्रवाहित की जाती है तो उस पर लगने वाला बल आघूर्ण, तो इसमें लिखेंगे टाउ बराबर N I A B sine theta. तो जहाँ पर आप देखिए थीटा है उसके स्थान पर लिख देंगे नब्बे अंश, तो साइन नब्बे अंश का मान होता है एक। तो यहाँ पर मैंने लिखा है टाउ बराबर एन आई ए बी गुणे वन। अब एक से गुणा करेंगे तो कितना आ जाएगा, टाउ बराबर एन आई ए बी। इसको मानेंगे समीकरण नंबर एक। अब लिखेंगे यदि धारामापी की मरोड़ दृढ़ता सी व ऐंठन फाई हो तब बल आघूर्ण, तब लिखेंगे टाउ बराबर सी फाई, इसको मानेंगे समीकरण नंबर दो। अब लिखेंगे समीकरण एक व दो से, तो समीकरण एक में देखिए टाउ बराबर है एन आई ए बी और समीकरण दो में है टाउ बराबर सी फाई, तो यानी कि टाउ से टाउ क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, तो कितना बचेगा एन आई ए बी बराबर सी फाई। अब इसके आगे यहाँ से क्या करेंगे, यहाँ से अगर हम आई निकालेंगे तो एन ए बी क्या होगा, ये सी फाई के बटे में चला जाएगा। अब यहाँ पर हमने लिखा है जहाँ के बराबर सी बटे एन ए बी उपकरण का नियतांक है, यानी कि जो हमारा सी बटे एन ए बी क्या है, उपकरण का नियतांक है। तो इसके स्थान पे हम क्या लिख देंगे, के। तो हमने यहाँ पर लिखा है आई बराबर के फाई। फिर हमने लिखा है जिसे धारा परिवर्तक गुणांक भी कहते हैं। अतः धारा मापी में प्रवाहित धारा उत्पन्न विक्षेप के अनुक्रमानुपाती होती है। तो बच्चों, इस video में हमने आपको बताया कि आप nilambit kundli धारामापी की संरचना और उसका सिद्धांत कैसे लिखेंगे। हमने बहुत ही आसान शब्दों में आपको लिखकर समझाया है। आशा करता हूं कि मेरा video आपको अच्छा लगेगा। अगर हमारा video आपको अच्छा लगे तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं अगले video में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।